नमस्कार सभी को। आज ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है मेरा और वीडियो है ईएमआरएस की वेटिंग लिस्ट और केवीएस की वेटिंग लिस्ट से रिलेटेड। जैसे आ, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि जल्द ही वेटिंग लिस्ट आने वाली है, लेकिन अभी इसी वीक का एक अपडेट आया है और मैं आप लोगों को भी अवेयर कराना चाहता हूँ कि बात ये चल रही है ईएमआरएस में भी कि वेटिंग लिस्ट ना निकाली जाए, सीधे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए नया नोटिफिकेशन निकाला जाए और वेटिंग लिस्ट को ये लोग जो है नहीं निकालना चाहते हैं। तो मैं बताना ये चाहता हूँ कि ऐसे जितने भी लोग जिनको लगता है कि उनका एक दो नंबर से रह गया है, क्योंकि इन्होंने साफ-साफ अपने नोटिफिकेशन में जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का आया था उसमें लिखा था कि वेटिंग लिस्ट आएगी, तो आप सभी लोग प्रयासरत हो जाइए और अपनी बात रखिए, कहिए इनसे कि भाई जब आपने मेंशन किया आप ऐसे रूल चेंज नहीं कर सकते हैं। साफ-साफ लिखा था कि इतनी वेट लिस्ट आप ज़रूर निकालेंगे। तो ऐसे जितने भी लोग हैं, मेरी अपील है सभी से, सभी लोग यूनाइटेड होकर के ईएमआरएस में दिल्ली में जा कर के अपनी बात रखें कि वेटिंग लिस्ट क्यों नहीं निकाल रहे। मैं इसलिए कह रहा हूँ, इसका जीता जागता उदाहरण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा 2018 में जो वैकेंसी एलटी ग्रेड की निकाली गई थी वो है। क्योंकि हर रिक्रूटमेंट का एक होता है कि भाई जब हम ज्वाइनिंग देते हैं तो उस ज्वाइनिंग में कई लोग नहीं ज्वाइन करते हैं। जैसे जो भी रिक्तियाँ होती हैं, वैकेंसीज होती हैं, कई लोग नहीं ज्वाइन करते हैं। कोई भी रीज़न हो, अ, वो दूसरी जगह कार्यरत होते हैं तब तक कहीं और जॉब लग जाती है या कुछ और उनका हो, तो जितने लोग ज्वाइन नहीं करते उन पे वेट लिस्ट निकाली जाती है। तो लोक सेवा आयोग ने वेट लिस्ट नहीं निकाली थी, जिसकी वजह से सारे लोगों ने धरना प्रदर्शन किया, कोर्ट गए और अंततः अभी पिछले साल उनको वेट लिस्ट निकालनी पड़ी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने अधिकार के प्रति सजग रहिए और जीता जागता उदाहरण है कि जब तक आप अपनी बातों को नहीं रखेंगे, आप एक बार उनसे मिलिए जाकर, कहिए कि क्यों नहीं निकाल रहे हो आप। मैं अभी लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूँ आप लोगों को, बिल्कुल ये गोल कर रहे हैं, नहीं निकालना चाहते हैं वेटिंग, तो आप लोग बात करिए जाकर। और केवीएस के ऐसे अभ्यर्थी जिनका रह गया था, उनके साथ तो बड़ा ही धोखा हुआ है। उनके साथ तो न तो उनके सीएमएल जारी किया गया है, जो भी उनके मार्क्स रिटर्न में इंटरव्यू के जो भी कंबाइंड मेरिट लिस्ट बनती है उसके जो मार्क्स होते हैं इस बार केवीएस ने नहीं जारी किया है। तो मैं सभी से कहना चाहता हूं कि आप भी केवीएस में जाके उन पर कहिए कि क्यों नहीं आपने जारी किया है, क्योंकि एक होता है कि सारे मार्क्स आपको पब्लिक करने होते हैं, किसको कितने नंबर मिले हैं, और केवीएस भी वेटिंग निकालने के मूड में नहीं है। मैं पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो इस तरीके से चीज़ें हो रही हैं।
तो यही मुझे बताना था, आप लोगों को सजग करना था कि आपके अधिकारों के प्रति आप लोग अवेयर रहेंगे तो हो सकता कि आप लोगों का थोड़ा भला हो सके। और वही लोक सेवा आयोग ने जब वेटिंग लिस्ट नहीं निकाली तो अब 2018 में वैकेंसी आई थी, दो हज़ार उन्नीस में एग्ज़ाम 2018 में ही हो गया था, ज्वाइनिंग 2020 में हुई थी फ्रेश लिस्ट वालों की। और उसके बाद वेटिंग लिस्ट निकली है अभी रिसेंटली, पिछले साल उनका डीवी हुआ है उसी समय, वो भी कब, जब लोगों ने धरना प्रदर्शन किया, अपनी बात कही लोक सेवा आयोग ने, तो लोक सेवा आयोग ने भी कुछ लोगों की निकाली, सबकी नहीं निकाली, मुश्किल से 10 12 50 सीट पे निकाली हर सब्जेक्ट में, एक एक दो दो सीट पे। फिर लोग कोर्ट गए, कोर्ट में जाकर उन्होंने लग, आ, निकलवाई है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी, क्योंकि ई एम आर एस में तो साफ-साफ लिखा है कि वेट लिस्ट इतनी निकाली जाएगी, और पिछले सप्ताह की ये अपडेट है कि वो कह रहे हैं कि हम नहीं निकालेंगे, हम सीधे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नई वैकेंसी निकालेंगे। तो ये चीज़ें मुझे बतानी थी आप लोगों को। और जितने भी ऐसे लोग जिनको लगता है कि उनका एक दो नंबर कम है, चांसेस हैं जिनके होने के, वो यूनाइटेड हो जाएं, प्रयासरत हो जाएं, और बेटर होगा आप लोगों के लिए चीज़ें जानना, समझना कि क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। और बाकी नई रिक्रूटमेंट का तो बिल्कुल ही अब क्लियर है कि वो आने वाली है और जल्द ही, क्योंकि नई रिक्रूटमेंट पे ही काम चल रहा है दोनों में, Kvs में भी और EMRS में भी। अब नई रिक्रूटमेंट से रिलेटेड अगर हम बात करें तो इधर Kvs, EMRS और NVS तीन हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर एजुकेशन के क्षेत्र में काम करने वाली संस्थाएं। तो इसमें सबसे पहले आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी NVS में। और अगर EMRS ने वेट लिस्ट नहीं निकाली तो हो सकता है EMRS का भी नोटिफिकेशन आपको जल्दी देखने को मिले, क्योंकि ये पूरा काम उनका चल रहा है कि सेकेंड फेज़ की भर्ती निकालिए और उसी के थ्रू जहाँ पर टीचर्स के पद जो है खाली हैं उनको भरिए। तो मैं तो यही कहूँगा, अन्याय है उन लोगों के साथ जो उम्मीद में थे कि वेटिंग लिस्ट निकलेगी, उनका भी चयन होगा। वैसे निकलती है, हर संस्था निकालती है वेटिंग लिस्ट, और वेटिंग लिस्ट के लिए और जबकि इन्होंने मेंशन किया, अगर या तो मेंशन ना करता, जैसे एक बार अगर किसी भी नोटिफिकेशन में ऐसा लिखा ही नहीं है एक वेटिंग लिस्ट आएगी, तब तो हमें समझ में आता है कि भाई आपका ये अपना स्वविवेक है या आप डिसीज़न ले रहे हो, आपको जो सही लगा वो कर रहे हो। लेकिन जब आपने लिखा है तो आपको निकालना चाहिए। तो यही कुछ बातें हैं जो मुझे करनी थी। हालांकि कई लोग मुझसे पूछ भी रहे थे कि सर अपडेट दीजिए, अपडेट दीजिए, क्या है अपडेट क्या नहीं।
तो ये है मतलब एक स्टार्टलिंग फैक्ट है जो मुझे पता चला, क्योंकि मैं तो इसी उम्मीद में था कि भाई वेटिंग लिस्ट आने वाली है, लेकिन जब मुझे ये जानकारी मिली नहीं, वो गोल कर रहे हैं वेटिंग लिस्ट को, तो मैं भी शॉक्ड था ये सुनकर कि वेटिंग लिस्ट आएगी ही नहीं। और अगर एक बार इन्होंने ये प्रोसेस में डाल लिया कि हम कुछ भी करेंगे, कोई भी हम पर उंगली नहीं उठाएगा, तो फिर यही चीज़ें चलती रहती है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा अभी आ, हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने, जो कि प्रदेश की सबसे बड़ी संस्था है, पीसीएस का एग्ज़ाम कराने के लिए उसने कहा था कि हम पीसीएस का एग्ज़ाम तीन शिफ्ट में कराएंगे। तीन के मतलब दो दिन में था, तो वो मतलब उसी तरीके से कुछ नोटिफिकेशन उन्होंने की आ, लाए कि हम इस तरीके से कराएंगे और नॉर्मलाइजेशन लागू करेंगे। वो अभ्यर्थी थोड़ा सा अवेयर हो गए, तो उन्होंने कहा कि नहीं गलत है ये, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में होता क्या है कि पता ही नहीं चलता क्या चीज़ें हो जाती हैं। सभी लोग सड़कों पे आ गए और उन्होंने मतलब अपनी बातें रखी कि भाई हमेशा से होता आया है, आप सेंटर बढ़ाइए, एक ही दिन में आप कराइए, या तो उसमें क्लियर कट पता हो किसको कितने नंबर मिल रहे हैं। तो खैर उनको अपना वो डिसीज़न वापस लेना पड़ा। तो मैं ये नहीं कहता आप कुछ मतलब करिए, लेकिन एटलीस्ट उनसे बात करिए जाकर। मैं बिल्कुल भी आप लोगों को भड़का नहीं रहा हूँ, मैं आप लोगों को अवेयर कर रहा हूँ कि आप शांतिपूर्वक वहाँ पर जाइए, उनसे पूछिए कि आखिर क्यों, क्या रीज़न है कि आप वेटिंग लिस्ट नहीं निकाल रहे हैं। तो ये चीज़ें करके अगर आप अपनी बात रखते हैं तो हमें लगता है ज़्यादा सही होगा। तो बस मुझे यही कहना था, यही अपडेट थी दोनों में ही। Kvs में तो काफ़ी समय हो गया है और Kvs में तो लोगों को प्रयास करना चाहिए, जितने लोग बच्चे हैं जिन जिनका नहीं हुआ, कि भाई कंबाइंड मेरिट लिस्ट आपने अभी तक क्यों नहीं जारी करी, इतना समय हो गया क्यों नहीं जारी करी। तो ये तमाम चीज़ें हैं, आप लोग ध्यान रखिए, करिए। बाकी कुछ अपडेट होती है मैं दूंगा, मिलता हूँ।